हेलो साथियों, Exam_Axis में आप सभी का स्वागत करता हूं। और दोस्त सभी की निगाहें अभी तक रिजल्ट पे है, ठीक है, रिजल्ट पे। लेकिन एक बात इसी बीच में आपको लेकर आ चुका हूं जो आपके लिए जितनी खुशी पैदा करेगी शायद उतना रिजल्ट भी नहीं पैदा करेगा। तो इसमें हम तीन बातें करेंगे, मुख्य रूप से तीन पॉइंट पे बातें करेंगे। एक नंबर आपके लिए अगर आप फेल हो गए तो क्या करेंगे, ठीक है। दो नंबर पे बातें करेंगे आप पास होने के बाद क्या-क्या करना पड़ता है। तीन नंबर बातें करेंगे सबसे लास्ट में कि रिजल्ट कब तक आएगा, ठीक है। तो जरा धैर्य के साथ आप वीडियो में बने रहिएगा, तीनों बातें पे डिस्कस करेंगे और कैसे कुछ क्या करेंगे। इसमें हम यही बात करने वाले हैं कि FAIL के बाद भी आप पास हो सकते हैं। क्या बात करेंगे, FAIL के बाद भी आप पास हो सकते हैं। तो पाँच से सात मिनट की वीडियो है, बहुत ही धमाकेदार वीडियो होने वाली है। तो आप लोग ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो कोई आपके सामने नहीं दिया होगा, चलिए हम आपको दे रहे हैं। तो सबसे पहले हम अपने ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन ही कर लेते हैं। अभी रिजल्ट नहीं आया है क्योंकि मैं रिजल्ट पे ये वीडियो नहीं बना रहा हूँ, आपको पता होना चाहिए। मैं ऑफिशियल साइट पे आ चुके हैं, ठीक है। आपका रिजल्ट सबसे पहले मैं बता दूं कि यहीं पे आएगा, लेकिन हम रिजल्ट पे ये वीडियो नहीं बना रहे हैं। चलिए क्या-क्या बनाएंगे वीडियो, इसमें तीन चीज़ों पे हम बात करने वाले हैं। पहली बात कि अगर आप फेल हो गए तो क्या करेंगे, आप फिर से पास हो सकते हैं कि नहीं। तो दोस्त यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि आप फर्स्ट लिस्ट में अगर आप फेल होते हैं तो दूसरी लिस्ट में आप पास हो सकते हैं। तो आखिर में ये कैसे होता है, तो ज़रा ध्यान से इस वीडियो को देखिएगा, मज़ा आएगा। देखिए दोस्त, मानते हैं कि आपके विद्यालय में अस्सी सीट है, ठीक है। फर्स्ट एक लिस्ट आती है जिससे हम कहते हैं कि हमारे रिजल्ट आ गया, ठीक है। फर्स्ट लिस्ट में अगर मान लीजिए कि अस्सी बच्चे का रिजल्ट जारी किया जाता है, अस्सी बच्चे का रिजल्ट जारी किया जाता है, ओके। इस रिजल्ट में कुछ बच्चे, मान लीजिए कि इसमें एडमिशन कितने का हो गया, एडमिशन हो गया पैंसठ का। ये जो पंद्रह सीटें आपकी बची ना भाई, ये जो पंद्रह सीटें आपकी बची हैं, इसे हम कहते हैं वेटिंग लिस्ट, ठीक है। ये पंद्रह सीटें एडमिशन आपके पैंसठ के हुए, लेकिन इसमें से भी मान लीजिए कि कोई बच्चे इसमें पढ़ना नहीं चाहते हैं, किसी कारणवश वो विद्यालय छोड़ दिए, तो इसमें टोटल साठ स्टूडेंट ने आपका पढ़ाई स्टार्ट कर दिया, ठीक है। और पांच स्टूडेंट एडमिशन के बाद भी Navodaya Vidyalaya को छोड़ दिए। ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ऐसा मैं दोस्त इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैं Jawahar Navodaya Vidyalaya में पढ़ा हूं और बहुत अच्छा खासा वहां का अनुभव है, इसीलिए मैं आपको रियलिटी बता रहा हूं, ठीक। तो मान लीजिए तो टोटल आपकी बीस सीटें आपकी खाली हो गई, ठीक है। तो इस बीस सीटों का विद्यालय अपना एनवीएस को भेजेगा कि मेरे यहाँ 20 सीटें खाली है, प्लीज़ इसका आप दोबारा से रिजल्ट जारी कीजिए, ठीक है। तो उसे हम कहते हैं वेटिंग लिस्ट, ठीक है। तो आप एक बार जब फेल हो गए तो ये मत समझिएगा कि हम फेल हो चुके हैं, तो आप फेल होने के बाद भी पास हो सकते हैं। चलिए हम रिजल्ट के बाद बात करेंगे कितने नंबर पे आप पास होंगे, तब तक चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। दूसरी बात आती है आपके सामने कि पास होने के बाद हम क्या करें। देखिए जितने 95 वाले हैं और 90 प्लस मान सकते हैं, 90 प्लस वाले वो समझे कि पास ही हो जाएंगे, लेकिन 95 वाले 100% पास हो जाएंगे, ठीक है। पास होने के बाद आपको तीन काम करना है, ठीक है। पास होने के बाद आपको तीन काम, सबसे पहले आपको अपना मेडिकल चेक करा लेना है ताकि मेडिकल में किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। दूसरी बात, आपको अपना डॉक्यूमेंट सभी तैयार करना है। और तीसरी बात, अभी तक आपने आधार कार्ड नहीं बनाया है तो आज ही अपना जनसेवा केंद्र पर जाके आधार कार्ड बनाने का दे दीजिए ताकि आपको किसी प्रकार की समस्या ना हो, नहीं तो आधार कार्ड बनाने में समय लगता है। चलिए इस बात को जानेंगे आप लोग पास होने के बाद। उसके बाद आता है कि आपका रिजल्ट कब आएगा। ओके, आपका रिजल्ट कब आएगा। देखिए बड़ी धोखाधड़ी चल रही है। कल ही मैं LIVE आकर सभी बच्चों से बात किया, फेस टू फेस बात किया, लमसम एक घंटे हमने दस मिनट, एक घंटे दस मिनट हमने बच्चों से बात किया। समस्या बच्चों की बहुत सारी है कि सर रिजल्ट कब तक आएगा। तो चलिए हम बात करते हैं कि रिजल्ट कब तक आएगा। तो पहली बात है कि अभी रिजल्ट आपका जारी नहीं हुआ है।
बता दूं आपको कि ये आपके सामने parikshanews ऐप है, जहां पे Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट आप आसानी से चेक कर सकते हैं। यहां पे आपको क्लिक करना है और मैं आपको बता दूं कि इनका ये यूट्यूब टेलीग्राम है और ये इनसे जुड़ सकते हैं डायरेक्टली आप। उसके साथ साथ मैं बता दूं कि यहाँ पे आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, scholarship update, exam result, latest news और बोर्ड अपडेट, यूनिवर्सिटी और बोर्ड का न्यूज आपको सभी चीज देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर Jawahar Navodaya Vidyalaya की ऑफिशियल साइट व्यस्त है तो आपको यहां से आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। यहां पे आपको सबकी जानकारी मिलेगी। जैसे ही Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट आता है तो आपको यहां पे कुछ न्यू ब्लैंक करता हुआ देखने को मिलेगा और यहां पे क्लिक करेंगे तो आपको रिजल्ट मिलेगा। उसके साथ साथ यहां पे आपको Jawahar Navodaya Vidyalaya के रिजल्ट के बाद आपको वेटिंग लिस्ट भी यहां से प्रोवाइड कर दिया जाएगा। उसके साथ साथ एग्जाम की अपडेट यहां देखने को मिलेगी, एडमिशन रिलेटेड सारी खबरें आपको यहां पे देखने को मिलेगी, यूनिवर्सिटी और जॉब से रिलेटेड खबरें आपके बड़े भाई।
ये बात है, ठीक है। रिजल्ट अभी आपका जारी नहीं हुआ है। जो वीडियो बना रहे हैं कि रिजल्ट जारी हुआ है सदार सर फेक है। जैसे ही रिजल्ट आता है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले हर साल की बात है, रिजल्ट आंसर की सबके बारे में सबसे पहले हम आपको बताते हैं। तो इस बार भी रिजल्ट सबसे पहले हम ही बताने वाले हैं। तो रिजल्ट के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। उसके बाद बता दूं कि रिजल्ट कब आएगा। तो मेरे प्यारे साथियों, रिजल्ट सबसे पहले यहाँ पे 10 जुलाई, ठीक है, 10 जुलाई से आपका पहले पहले रिजल्ट आने की संभावना बहुत रेयर केस है, मतलब मान के चलिए 5 से 10 जुलाई के बीच में ही रिजल्ट आएगा।
क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने आपको S K Tyagi sir, S K Tyagi sir assistant commissioner of Jawahar Navodaya Vidyalaya ने बोला था कि 10 से 15 दिन के बीच में रिजल्ट आएगा। वो वीडियो मैंने 28 तारीख को बनाई थी, तो 28 में 10 जोड़ लो भैया तो 8 तारीख को, और 15 जोड़ोगे तो आपका 13 तारीख को, यानी 8 और 13 के बीच में रिजल्ट आने की आपकी संभावना है। ठीक है, अगर आप रिजल्ट मान लीजिए निकाल रहे हैं, किसी प्रकार की दिक्कत होती है तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। WhatsApp number nine nine zero five five three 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 zero three six six, इस पे आप कांटेक्ट कीजिएगा रिजल्ट निकालने के समय। Expected CUTOFF की बात करें तो 90 प्लस वाले सब लोग सेफ जोन में अभी दिख रहे हैं। चलते हैं दोस्त, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।